Paneer ki sabji बनाने का एक नया तरीका लेकर आए हूँ। बस 10 मिनट में सुपर टेस्टी सब्जी बनकर रेडी होती है और इसे हम बनाएंगे कुकर में। कुकर वाली सब्जी आपने बहुत अलग-अलग खाई होगी, पर ये सबसे ज़्यादा टेस्टी बनती है और ख़ास कर कर कम समय में अच्छी सब्जी बनाना है तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। गेस्ट के लिए तो परफेक्ट रेसिपी है। तो किस तरह से बनाना है वो हम देखते हैं। तो देखिए, तीन प्याज हमने लिए हैं। जितने हमने प्याज लिए हैं उतने ही हमें टमाटर लेना है। साथ ही हम तीन टमाटर ले रहे हैं। तो प्याज और टमाटर हमने बड़े साइज़ के लिए हैं। उसी के साथ हमें इसमें ऐड करना है तेज़पत्ता। सभी मसाले हमें कुकर में ही ऐड करना है। उसी के साथ हमने बड़ी इलायची ली है। साथ ही ले रहे हैं लौंग, तीन लौंग हमने ली है और दो हरी इलायची हम ले रहे हैं। तीन से चार हमें काली मिर्च लेना है, इसका तीखापन सब्जी में अच्छा लगता है। साथ ही हम ले रहे हैं अदरक लहसुन। अदरक लहसुन क्वांटिटी में थोड़ा ज़्यादा जाएगा। उसी के साथ हमें लेना है एक हरी मिर्च को, जिससे टमाटर का फ्लेवर बैलेंस हो जाता है, टमाटर का मीठापन पूरा तरह से बैलेंस हो जाता है। साथ ही हमें लेना है काजू और बादाम। तो इस सब्जी में ना बादाम भी जाते हैं। आठ से दस हमने काजू लिए हैं, तीन से चार बादाम लेना है। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ले रही हूँ एक बड़ा चम्मच भरकर। साथ ही नमक लेना है हमें एक चम्मच। उसी के साथ आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच हमें लेना है धनिया पाउडर। और सभी चीज़ों को अच्छे से बॉईल होने के लिए हमें ऐड करना है पानी। तो एक कप हमें पानी ऐड करना है और इसका लीड लगाकर हमें निकालना है इसकी दो विसल। तो मीडियम फ्लेम पर दो विसल निकाल लेते हैं तो अच्छे से ये बॉईल हो जाता है। दो विसल निकल चुकी है, कुकर पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसे चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं काजू फूल चुके हैं, मसाला सही से हो चुका है। तो अब हमें क्या करना है, जो हमने तेज पत्ता इसमें ऐड किया है ना, उसे निकाल लेना है। इसका फ्लेवर आ चुका है, बस तेज पत्ता को ही हटाइएगा, बचे हुए मसाले को हमें नहीं हटाना है। इसे हम पीस लेते हैं। इसे हमें पीसते समय ना पूरी तरह से ठंडा कर कर ही पीसना है, जिससे जो ग्रेवी बनती है अच्छी स्मूथ बनती है। और इसे पीसने के बाद छानने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि अच्छे से बॉईल हो जाता है ना, तो सभी मसाले नरम हो जाते हैं और ये अच्छे से महीन पीस कर रेडी हो जाते हैं। सब्जी बनाने के लिए हमने कुकर लिया है। साथ ही दो चम्मच तेल डालकर जीरे को इस तरह से भून लेना है। साथ ही हमें पीसी हुई ग्रेवी को इसमें ऐड करना है। तो जिस तरह से रेस्टोरेंट में ग्रेवी बनाकर रखी जाती है और सब्जी बनाई जाती है, वही काम ये ग्रेवी करता है। अब हमें इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो देखिए, डालते समय ही तुरंत ही इसके छींटे उड़ने लगते हैं, इसीलिए हमें लीड लगाकर बस स्लो फ्लेम पर एक दो मिनट के लिए छोड़ना है, जिससे इस तरह से ये हो जाती है। और इस समय हमें इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि बॉईल करते समय ही हमने सभी मसाले डाल दिए हैं, तो वो अच्छे से पक भी चुके हैं। तो चला लिया है। साथ ही हमने जो मिक्सी में इसे पीसा था ना, उसमें थोड़ा सा पानी डालकर इस तरह से डाल देना है। इस ग्रेवी को सूखा होने तक कुक करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि सभी चीज़ें हमने बॉईल कर कर लिए ना तो ये अच्छे से पक चुके हैं। तो अब हमें क्या करना है, लीड लगाना है और लीड लगा करना बिल्कुल लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए ग्रेवी को कुक करना है। साथ ही हमें paneer को ना बटर में फ्राई करना है। तो एक क्यूब हमने बटर ऐड किया है। बटर जब अच्छे से मेल्ट हो जाए ना, उस समय हमें इसमें ऐड करना है शिमला मिर्च को। तो शिमला मिर्च और प्याज हम ऐड कर रहे हैं तो ये सब्जी का फ्लेवर ना shahi paneer या कढ़ाई paneer के जैसा आता है। उसी के साथ हमने एक प्याज को इस तरह से ना कट कर कर लिया है। तो अब हमें गैस की फ्लेम फुल करना है। फुल फ्लेम पर ना एक जैसी इसकी भुनाई करना है, जिससे इसमें क्रंच बना रहे और बढ़िया से फ्लेवर निकले। तो देखिए इस सब्जी में ना paneer के साथ जो ग्रेवी जाती है उसमें शिमला मिर्च और प्याज का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो इस तरह से बटर में बढ़िया से कोट हो चुके हैं। तो अब मैं सूखे मसाला ऐड कर रही हूँ, तो एक चौथाई चम्मच के करीब हमें ऐड करना है लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर। गैस की फ्लेम हमें पूरी तरह से लो रखना है, जिससे ये मसाले जले ना और इसे हम चला लेते हैं। जब मसाले तेल में अच्छे से मिक्स हो जाए ना, उस समय हमें इसमें ऐड करना है paneer. paneer डालने से पहले ही मसाले डाल लेते हैं तो paneer में मसाले अच्छे से लग जाते हैं। तो 200 ग्राम paneer को हमने इस तरह से ना क्यूब कट कर कर लिए हैं। इस समय गैस की फ्लेम मीडियम ही है। मीडियम फ्लेम पर हमें paneer में इस तरह से मसाले मिक्स करना है। साथ ही भुनी हुई कसूरी मेथी को हमने इस तरह से क्रश कर कर ऐड किया है। paneer पे ना हल्की सी क्रिस्पी सी लेयर आ जाए तब तक हमें इसे फ्राई करना है। एक तीन से चार मिनट लग जाते हैं, paneer अच्छे से हो जाता है। ये paneer ना इस तरह से खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है। तो देखिए paneer इस समय हो चुका है। ग्रेवी को भी हम चेक कर लेते हैं। तो पाँच मिनट के बाद ग्रेवी ना इस तरह से हो चुकी है। आप देख सकते हैं ग्रेवी का ना हल्का सा कलर भी चेंज हो चुका है। तो अब हमें इसमें ऐड करना है क्रीम। तो दो बड़े चम्मच भरकर मैं क्रीम ले रही हूँ। आप चाहो तो दूध की मलाई भी ले सकते हैं। दूध की मलाई ले रहे हैं तो एक लीटर दूध की मलाई को हमें छान कर लेना है। इसी तरह से क्रीम के जैसे ये दिखाई देती है और फ्लेवर भी इसी तरह से छोड़ती है। तो देखिए अब हमने गैस का फ्लेम लो किया है। लो फ्लेम पर ना क्रीम को हमें चला लेना है। रेस्टोरेंट जैसी क्रीमी सी सब्जी अगर आपको पसंद आती है ना तो क्रीम को ज़्यादा मत पकाइएगा। इस तरह से क्रीम डालने के बाद तुरंत ही हमें इसमें गरम मसाला ऐड कर देते हैं। एक चम्मच हमने गरम मसाला लिया है तो किचन किंग मसाले का यूज़ किया है, साथ ही कसूरी मेथी हमने ऐड की है। इसे भी हम चला लेते हैं। तो ग्रेवी से अच्छे से हो चुकी है और मसाले भी हमने ऐड कर दिए हैं। अब हमें इसमें ऐड करना है paneer को। तो paneer को डालने के बाद हमें इसे ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि paneer को भी हमने फ्राई कर कर लिया है। बस इसमें एक बॉयल आ जाए तब तक ही इसे कुक कीजिएगा। इस समय हम टेस्ट कर कर देख सकते हैं, नमक कम है तो नमक हम इसमें और ऐड कर सकते हैं, पर नमक इसमें ना परफेक्ट था तो मुझे नमक डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो इस तरह से ना सब्जी बनकर रेडी है। आप देख सकते हो सेम टू सेम रेस्टोरेंट जैसी सब्जी बनकर रेडी है और सच में ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। Paneer ki sabji अगर आपको पसंद है, गेस्ट आने पर भी आप Paneer ki sabji बनाना पसंद करते हो तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि सबसे जल्दी ये Paneer ki sabji बनती है, टेस्ट में बहुत ही अच्छी बनती है। एक बार बना ली तो ये आपकी फेवरेट सब्जी बन जाएंगी। रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह से टेस्टी और नई रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching my video. आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।